हेलो गाइज नमस्ते। अपन बात कर रहे हैं हेलोऐलकेन तथा हेलोऐरीन अध्याय के अंदर आने वाले अभ्यास प्रश्नों की, और अपन ने लिया है अभ्यास प्रश्न 10.1। अब ये कह रहा है कि निम्नलिखित हैलाइडों के नाम आईयूपीएसी पद्धति से लिखिए तथा उनका वर्गीकरण एल्किल, एलिलिक, बेंजिलिक, प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक, वाइनिल अथवा एरिल हैलाइड के रूप में कीजिए। तो गाइज इस प्रश्न के अंदर आपको <coughs> ये हैलाइड दे रखे, एक तो इन हैलाइडों का आपको आईयूपीएसी नाम लिखना है, साथ ही साथ आपको ये भी पता लगाना है कि ये आपके एल्किल हैलाइड है, <coughs> एलिलिक हैलाइड है, बेंजिलिक हैलाइड है, वाइनिल हैलाइड है या फिर एरिल हैलाइड है, और ये भी पता लगाना है कि ये प्राथमिक है, द्वितीयक है या तृतीयक है। तो गाइज अपन सबसे पहले ले रहे हैं इस 10 नंबर हैलाइड को। अब गाइज ये है आपके P C L C six H four C H two C H C H three का होल टू एच। अब गाइज इसमें एक आ रहा है पी, पी <coughs> का मतलब होता है पैरा। अब गाइज या तो पैरा है या मेटा है या फिर ऑर्थो है। तो गाइज जब भी पैरा, मेटा या ऑर्थो की बात आती है तो वो चीज़ आपकी आती है एरोमेटिक यौगिकों के लिए, मतलब यहाँ पर किसी <coughs> एरोमेटिक यौगिक की बात की है और मोस्टली अपन एरोमेटिक यौगिक के रूप में लेते हैं बेंजीन। तो गाइज यहाँ पर जो सी सिक्स एच फोर है ये आपके बेंजीन की रिंग को शो कर रहा है। तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं सी सिक्स एच फोर लिखेंगे। अब गाइज इसमें जो ध्यान रखने वाली बात यह है <clears throat> कि जो आपके ये यौगिक है, अगर इस यौगिक की अपन ने सही से संरचना बना दी तो उसका नाम भी अपन आसानी से दे सकते हैं। तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, बेंजीन की रिंग बनाते हैं। <clears throat> तो गाइज ये आपके <clears throat> बेंजीन की रिंग है। अब गाइज इसमें दे रखा है पैरा। <clears throat> अब पैरा का मतलब होता है वन फोर कंडीशन। पैरा का मतलब क्या हुआ, वन फोर कंडीशन। तो गाइज अगर आपके ये कंडीशन नंबर 1 है तो ये 2, ये 3 और ये आपके 4, ठीक है ना, ये आपके वन फोर कंडीशन है। अब गाइज पी के आगे दे रखा है सी एल, मतलब अगर 1 के ऊपर अपन माने कि यहाँ क्लोरीन है तो जो 4 कंडीशन है वहाँ पर आपके ये चीज़ होगी। तो अपन लिखते हैं यहाँ पर सी एच टू, इसके आगे जुड़ा हुआ है सी एच और इस सी एच से जुड़े हुए दो मिथाइल ग्रुप, ये एक सी एच थ्री और ये आपके दूसरा सी एच थ्री। <coughs> ये तो बात हो गई। अब गाइज <coughs> नेक्स्ट इसमें अपन को क्या करनी है, कार्बन श्रृंखला का चयन करना। अब गाइज इसमें दो कार्बन श्रृंखलाएं, एक तो ये है और एक आपके ये है। ये एलिफेटिक कार्बन श्रृंखला है और ये आपके एरोमेटिक कार्बन श्रृंखला है। अब गाइज नॉर्मली अपन क्या करते हैं, एलिफेटिक कार्बन श्रृंखला को प्राथमिकता देते हैं, लेकिन गाइज यहाँ पर अपन क्या करेंगे, <coughs> इस एरोमेटिक आपके जो कार्बन श्रृंखला है इसको प्राथमिकता देंगे, क्योंकि यहाँ पर आपके इसके साथ क्या जुड़ा हुआ है, सी एल, और सी एल यहाँ पर क्या है, मुख्य क्रियात्मक समूह है। तो इसके लिए इसको अपन क्या करेंगे, <clears throat> प्राथमिकता देंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ क्या होगी <clears throat> कि इसके अंदर अपन नंबरिंग कैसे करेंगे। तो गाइज ये तो है आपके सी एल, और ये क्या चीज़ है, अगर इसका नाम पता चल जाए <coughs> तो <coughs> जो अंग्रेजी वर्णमाला में पहला आएगा उसको अपन क्या करेंगे, पहला नंबर देंगे। तो इसका नाम तो है आपके क्लोरो, मतलब सी। अब इसका नाम क्या है? तो गाइस अगर हम इसका आईयूपीएसी नाम देना चाहें तो इसका आईयूपीएसी नाम देने के लिए अपन को क्या करनी पड़ेगी, सबसे पहले तो एक कार्बन श्रृंखला का चयन करना पड़ेगा। तो वो आपके ये वाली कार्बन श्रृंखला है, ठीक है। तो ये तो हो गई इसमें ये कार्बन श्रृंखला। अब गाइस <coughs> इसमें करेंगे नंबरिंग। अब नंबरिंग अपन इधर से भी कर सकते हैं और इधर से भी कर सकते हैं। अब कहाँ से करेंगे? तो गाइस आईयूपीएसी के अंदर नियम है कि कोई भी जो ग्रुप होता है वो ग्रुप आपके <coughs> किसी मुख्य कार्बन श्रृंखला से जुड़ा होता है। तो वो ग्रुप मुख्य कार्बन श्रृंखला से जिस कार्बन से जुड़ा होता है उसको अपन क्या करेंगे, एक नंबर देंगे। तो एक नंबर ये रहेगा, तो ये एक, ये दो और ये तीन। तो कहीं देखो <coughs> दो पर क्या है, मैथिल, और तीन कार्बन आ रहे हैं मतलब प्रोपेन। अब गाइस ये प्रोपेन नहीं है क्योंकि प्रोपेन में से यहाँ पर एक हाइड्रोजन बाहर निकला तो वो क्या हो जाएगा, प्रोपिल। तो इसका नाम क्या होगा, टू मैथिल प्रोपिल, ठीक है। तो ये तो है आपके टू मैथिल प्रोपिल और ये है क्लोरो। अब गाइज वर्णमाला में पहले ये आ रहा है इसलिए क्या करेंगे, इसको एक नंबर देंगे। तो ये तो है आपके एक नंबर, ये है दो, ये है तीन और ये है आपके चार। <clears throat> अब गाइज इसका नाम कैसे लिखेंगे, तो देखो एक पे तो क्या है क्लोरो, तो सबसे पहले अपन लिखा वन क्लोरो। अब गाइज <clears throat> चार पे ये जुड़ा हुआ है तो इसकी स्थिति क्या है, चार, तो इसलिए अपन लिखेंगे यहाँ पर चार, फोर। अब गाइज <clears throat> इसका नाम अपन क्या करेंगे, ब्रैकेट में लिखेंगे। अब इसका नाम क्या है, टू पे मैथिल और तीन कार्बन है इसलिए प्रोपिल, तो टू मैथिल प्रोपिल। और <clears throat> ये आपके क्या है, बेंजीन। <clears throat> तो इसका नाम क्या हो गया, <clears throat> one chloro four two methyl propyl benzene. तो ये तो एक इसका आईयूपीएसी नाम हो गया। अब गाइज इसका एक आईयूपीएसी नाम और है, वो कैसे है, तो देखो यहाँ करके अपन लिख रहे हैं। अब गाइज <clears throat> ये नाम बनेगा ऐसे कैसे, इसमें भी वन पे क्या रहेगा, क्लोरो रहेगा। अब ये क्या है आपके टू मैथिल प्रोपिल। अब अगर हम बात करें इस ग्रुप की, <clears throat> तो इस ग्रुप का अगर हम बात करें कॉमन नेम या सामान्य नाम की, तो इसका कॉमन नेम या सामान्य नाम क्या होगा, तो देखो इसमें कार्बन कितना है, एक दो तीन और चार, चार है मतलब ये ब्यूटिल है। अब गाइस इसमें जो कंडीशन लग रही है वो कंडीशन लग रही है आइसो, तो इसका नाम क्या हो गया, आइसोब्यूटिल। तो चार पे क्या जुड़ जाएगा आपके, आइसोब्यूटिल जुड़ जाएगा। तो नाम क्या देंगे, वन क्लोरो, वन पे तो रहेगा क्लोरो, फिर आपके फोर और यहाँ पर रुक जाएगा, इसका नाम हो जाएगा आइसो ब्यूटिल और आपके हो जाएगा बेंजीन।
तो गाइस ये भी आईयूपीएसी नाम है, ये भी आईयूपीएसी नाम है। तो अगर आपके ऑब्जेक्टिव प्रश्न आता है तो दोनों में से कोई भी आया आपके उत्तर सही रहेगा, ठीक है। अब गाइस अपन को पता लगाना है कि ये आपके कैसा है, एल्किल है, एलिलिक है, बेंजिलिक है, क्या है। तो गाइस देखो इसमें एक आपके बेंजीन की रिंग है, तो अगर हम यहाँ देखें तो इसमें ये वाला और ये वाला ऐसा है जिसमें आपके बेंजीन की रिंग है। अब अगर बेंजिलिक हैलाइड में बेंजीन की रिंग होती है, कार्बन होता है और उससे हेलोजन जुड़ा होता है, और एलिल हैलाइड में आपके बेंजीन की रिंग होती है और उससे सीधा आपके हेलोजन जुड़ा होता है। तो गाइस यहाँ देखो ये बेंजीन की रिंग, इससे सीधा आपके क्लोरीन बोले तो हेलोजन जुड़ा हुआ है, इसका मतलब ये जो है आपके वो कौन सा है, एरिल हैलाइड। तो अपन को पता चल गया ये आपके क्या है, एरिल हैलाइड है, ये आपके एरिल हैलाइड है। अब ये प्राथमिक है, द्वितीयक है, तृतीयक। तो गाइस देखो इसमें जो आपके ये क्लोरीन हेलोजन है ये इस कार्बन से जुड़ा हुआ है और ये कार्बन इस और इस अन्य कार्बन से जुड़ा हुआ है, कितने से, दो से। तो दो से जुड़ा हुआ मतलब ये कैसा है, द्वितीयक, और इसी को अपन बोलते हैं टू डिग्री। तो ये आपके द्वितीयक या टू डिग्री हैलाइड है, ठीक है। तो ये तो बात हुई इसकी। अब गाइस नेक्स्ट अपन बात करते हैं इलेवेंथ हैलाइड की। अब ये दे रखा है M C L C S two C six H four C S two C C S three का होल थ्री। तो गाइस यहाँ पर दे रखा है एम, एम बोले तो मेटा, मतलब इस तरह इस बार जो स्थिति बन रही है वो मेटा स्थिति बन रही है। तो गाइस इसका नाम कैसे लेंगे, तो इसके लिए सबसे पहले अपन क्या करेंगे, इसकी संरचना बनाएंगे। तो अपन को क्या करनी है, सी सिक्स एच फोर मतलब एक बेंजीन की रिंग बनानी है, तो वो इस तरह से बन रही है। ये आपकी एक बेंजीन की रिंग बन गई। अब मेटा स्थिति का मतलब होता है वन थ्री, मेटा स्थिति का मतलब क्या है, वन थ्री। तो मान लो आपके ये वन है तो ये टू और ये आपके कौन सी हो जाएगी, थ्री। अब वन पे क्या जुड़ा हुआ है, C L C S two, तो इसको अपन ऐसे लिखेंगे सी एस टू और ये आपके सी एल, ठीक है। और <clears throat> थ्री पे आपके जुड़ा हुआ है ये वाली चीज़ सी एस टू, फिर उससे जुड़ा हुआ है सी, और इस सी से आपके तीन सी एस थ्री ग्रुप जुड़े हुए हैं। तो ये एक सी एस थ्री, ये दूसरा सी एस थ्री और आपके ये तीसरा सी एस थ्री, ठीक है। अब गाइज <clears throat> इसका नाम क्या है और इसका नाम क्या है, सबसे पहले बात करते हैं अपन इसके नाम की। ये नाम बना कैसे, तो देखो ये नाम ऐसे बना, आपके हैं बॉन्ड सी एस थ्री, तो अपन को पता है बॉन्ड सी एस थ्री, इसको अपन बोलते हैं मैथिल। अब गाइज इसमें से एक आपके हाइड्रोजन बाहर निकल गया तो पीछे क्या बचेगा, बॉन्ड सी एस टू और आपके बॉन्ड, और यहाँ पर जुड़ गया सी एल। तो ये तो मैथिल है और इसके साथ सी एल जुड़ गया, मतलब ये क्या हो गया, क्लोरोमेथिल। तो इसका नाम तो हो गया आपके <coughs> क्लोरोमेथिल, ठीक है। अब गाइस इसका नाम क्या है, तो इसके नाम के लिए <coughs> वापस वही चीज़ कि सबसे पहले तो अपन को क्या करनी पड़ेगी, इसमें <coughs> कार्बन श्रृंखला ढूंढनी पड़ेगी।
तो या तो एक दो तीन ये कार्बन श्रृंखला बन रही है, या एक दो तीन ये कार्बन श्रृंखला बन रही है। अब कौन सी वाली लेंगे? तो गाइस अपन को ये वाली कार्बन श्रृंखला लेनी है। क्यों लेनी है? क्योंकि <clears throat> जब इस कार्बन श्रृंखला के अंदर अपन नंबरिंग करेंगे तो अपना नियम क्या है कि इस कार्बन श्रृंखला के अंदर अपन <clears throat> उस कार्बन को न्यूनतम नंबर देते हैं जो मुख्य कार्बन श्रृंखला से जुड़ा होता है। मुख्य कार्बन श्रृंखला से कौन जुड़ा हुआ है? ये, इसमें से तो कोई है नहीं, तो आपको नंबरिंग कहाँ से करनी है? यहाँ से। तो ये होगा वन टू और थ्री, और ये आपकी कार्बन श्रृंखला रहेगी। तो इसका नाम क्या बनेगा? <coughs> टू पे ही मेथिल, टू पे ही मेथिल, तो टू टू डाई मेथिल और तीन कार्बन है इसलिए प्रोपिल। ठीक है, अब अंग्रेजी वर्णमाला में <coughs> पहले सी आता है और फिर आपके पी आता है या एम आता है, तो इसका मतलब ये पहला लिखा जाएगा। तो अब इसका नाम कैसे देंगे? तो देखो अब इसका अपन आई यू पी ए सी नाम दे रहे हैं, तो आई यू पी ए सी नाम क्या होगा? वन पे क्लोरोमेथिल, तो लिखा है अपन ने वन क्लोरोमेथिल, फिर आपके वन टू थ्री, अब थ्री पे ये लिखा हुआ है तो पहले थ्री दिया, अब थ्री पे क्या है? <clears throat> Two two dimethyl, two two dimethyl, और आपके तीन कार्बन है इसलिए propyl, two two dimethyl propyl और ब्रैकेट बंद, और ये चीज़ हो जाती है बेंजीन। तो एक तो इसका नाम ये हुआ। अब गाइस इसका एक और नाम दे सकते हैं, वो ये लिख सकते हैं अपन या करके। तो गाइस <coughs> ये चीज़ तो सेम रहेगी, तो अपन लिखेंगे वन क्लोरो मैथिल, वन क्लोरोमेथिल, और ये कितने नंबर पे आ रहा है? तीन पे, इसलिए इसको नंबर तीन तो एक बार दे ही देते हैं। अब गाइस इसका नाम क्या होगा? तो देखो इसमें कार्बन कितने हैं? एक दो तीन चार और पाँच, तो ये पांच कार्बन है, ठीक है ना। <clears throat> तो इसलिए ये क्या हो गया? पेंटिल। अब इसका सामान्य नाम या कॉमन नेम क्या होगा? तो गाइस पांच कार्बन है इसलिए पेंटिल तो है, लेकिन जो ये स्थिति कहलाती है इसको बोलते हैं नियोपेंटिल। तो इसका नाम क्या हो गया? नियोपेंटिल। तो अंदर लिखा नियोपेंटिल, और ये हो जाएगा आपके बेंजीन। तो इस तरह से <coughs> इसका एक और आईयूपीएसी नाम हो गया one chloromethyl three neopentyl benzene, benzene sorry. अब आपके नेक्स्ट देना है <coughs> कि ये क्या है आपके, वाइनिल है, एरिल है या कौन सा हैलाइड है। तो गाइस देखो इसमें अपन देख रहे हैं बेंजीन की रिंग, फिर सी एच टू, फिर सी एल, मतलब बेंजीन की रिंग उससे एक कार्बन जुड़ा हुआ है और उससे हेलोजन जुड़ा हुआ है। ये कहाँ आ रहा है? तो देखो बेंजीन की रिंग, फिर कार्बन, फिर हेलोजन, मतलब ये कौन सा है? बेंजिलिक हैलाइड। तो ये प्रकार हो गया आपके बेंजिलिक हैलाइड वाला।
ये आपके बेंजिलिक हैलाइड हो गया। अब पता लगाना है कि ये प्राथमिक है, द्वितीयक है या तृतीयक। तो भाई देखो <coughs> ये क्लोरीन इस कार्बन से जुड़ा हुआ है और ये कार्बन आपके यहाँ पर केवल एक कार्बन से जुड़ा हुआ है, तो इसका मतलब ये कैसा हुआ, प्राथमिक, या इसी को बोलते हैं वन डिग्री। तो प्राथमिक या फिर वन डिग्री, ठीक है। तो इस तरह से इसका नाम देते हैं। अब आपके नेक्स्ट <coughs> बारहवां हैलाइड, तो वो क्या है आपके O B R C six H four C H whole C H three C H two C H three. अब गाइस इसमें दे रखा है ओ, ओ का मतलब यहाँ पर कौन सी कंडीशन दे रखी है, और तो कंडीशन या और तो स्थिति दे रखी है, ठीक है। तो अब कैसे लिखेंगे, तो सबसे पहले सी सिक्स एच फोर मतलब बेंजीन की रिंग बनाई, ये अपन ने बेंजीन की रिंग बनाई। अब गाइस और तो स्थिति, और तो स्थिति का मतलब होता है वन टू, और तो स्थिति का मतलब क्या हुआ वन टू, तो ये वन है और ये आपके टू है, तो ये अगर वन है तो ये क्या हो गई टू स्थिति। अब वन पे क्या है, बी आर मतलब ब्रोमो, बी आर ये ब्रोमो। अब टू पे क्या है, तो ये C H whole C H three मतलब ये सी एच थ्री इससे जुड़ा हुआ है, <coughs> फिर इस सी एच से जुड़ा हुआ है सी एच टू और इसके आगे जुड़ा हुआ है सी एच थ्री, ठीक है। तो अब अपन क्या करेंगे, इसका आपके नाम लिखेंगे। तो आई पी एस सी नाम लिखते हुए देखो वन पे तो क्या हो गया ब्रोमो। अब इसका नाम क्या है, तो वापस पहले तो इसमें अपन को क्या करनी पड़ेगी कि <coughs> कार्बन श्रृंखला, तो गाइज एक तो ये कार्बन श्रृंखला बन रही है, ठीक है, तीन कार्बन की कार्बन श्रृंखला बन रही है। अब गाइज नंबरिंग, तो अपना नियम क्या है कि इस ग्रुप के अंदर आपके ये जिस कार्बन से मुख्य कार्बन श्रृंखला से जुड़ी होती है उसको न्यूनतम नंबर देना है, मतलब इसको नंबर देना है एक, तो ये हो जाएगा एक, ये दो और ये तीन। तो एक पे क्या है मैथिल और क्या हो जाएगा प्रोपिल, ठीक है ना। तो <clears throat> पहले तो इसका नाम लिखते हैं, ये तो है वन ब्रोमो, तो इसका नाम हो गया वन ब्रोमो। अब <clears throat> ये कितने पे जुड़ रहा है, दो पे, तो वन ब्रोमो, फिर आपके टू लिखेंगे, फिर लिखेंगे यहाँ पर वन पे मेथिल और आपके तीन कार्बन है इसलिए प्रोपिल, ब्रैकेट बंद, और इसको बोला बेंजीन, ठीक है। अब इसी का एक और नाम दे सकते हैं, या करके अपन लिख रहे हैं, तो ये तो सेम ऐसे कैसे आएगा, वन ब्रोमो, फिर आपके इसकी स्थिति दो पे है तो ये वन ब्रोमो, फिर टू और ब्रैकेट। अब इसको क्या बोलते हैं, तो देखो इसमें कार्बन है एक दो तीन और चार, चार है इसलिए ये क्या होगा ब्यूटिल, लेकिन जो इसमें कंडीशन बन रही है वो है आपके द्वितीयक ब्यूटिल या सेकेंडरी ब्यूटिल। तो ये आपके कौन सा है, द्वितीयक ब्यूटिल या सेकेंडरी ब्यूटिल, ठीक है। तो दो नंबर पे आपके क्या जुड़ा हुआ है यहाँ पर, सेकेंडरी ब्यूटिल, ठीक है। तो ये हो गया सेकेंडरी ब्यूटिल, ब्रैकेट बंद, और ये है आपके बेंजीन।
अब गाइस पता लगाना है कि ये कौन सा हैलाइड है। तो गाइस देखो इसमें क्या हो रहा है कि आपके बेंजीन की रिंग है उससे हैलाइड सीधा जुड़ रहा है, तो ये वाली कंडीशन, बेंजीन की रिंग उससे हेलोजन या हैलाइड सीधा जुड़ रहा है, तो ये कौन सा है, एरिल हैलाइड। तो ये आपके हैं, यहाँ लिख देते हैं, ये आपके एरिल हैलाइड है, ठीक है ना। अब आपके ये कैसा है, प्राथमिक, द्वितीयक या तृतीयक। तो गाइस देखो इसमें जो आपके हेलोजन है वो जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो आपके अन्य दो कार्बन से जुड़ा हुआ है, तो मतलब ये कैसा हुआ, द्वितीयक, या इसी को बोलते हैं टू डिग्री। तो ये आपके द्वितीयक क्या, टू डिग्री। तो इस तरह से इस प्रश्न को हल किया जाता है। धन्यवाद।